ओम श्री वेंकटेश्वराय नमः। आज के वीडियो में हम तिरुमला में पड़ने वाले बारिश के बारे में जानेंगे, वेदर कंडीशन के बारे में जानेंगे, साथ ही सभी टिकट्स के भक्तों को कितना कितना समय लग रहा है भगवान के दर्शन के लिए, चाहे वो 300 रुपीज़ के हों, 500 के हों, सर्वदर्शन टिकट्स यानी SSD टोकन और दिव्य दर्शन टिकट्स में कितना टाइम लग रहा है और बिना टिकट के जो भी भक्त धर्म दर्शन करने के लिए जा रहे हैं उन्हें कितना टाइम लग रहा है, सभी की जानकारी इसी वीडियो में देने वाले हैं, तो अंत तक बने रहें क्योंकि अंत में एक छोटा सा ट्रिक यहाँ पे हम देने वाले हैं जहाँ पर आप सर्वदर्शन यानी बिना कोई टिकट के अगर आप जा रहे हैं किसी कारणवश तो किस तरह से आप 2-3 घंटे में ही दर्शन कर सकते हैं, उसकी जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं। पूरा वीडियो जरूर देखें और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें और ज्वाइन बटन के थ्रू हमारे फैमिली का हिस्सा बने और हमें सपोर्ट करें। सबसे पहले जान लेते हैं कि तिरुमला का वेदर कंडीशन कैसा है। 2-3 दिन से तिरुमला में भारी बारिश हो रही है। हालांकि बारिश थोड़ी कम हुई है, लेकिन फोरकास्ट के अनुसार अभी और भी दिन बारिश होने वाली है, तो जो लोग भी तिरुमला अभी जाने वाले हैं पूरी तैयारी के साथ जाए, जैसे कि रेनकोट या अम्ब्रेला और बच्चों के लिए जो भी जरूरी सामान है उसे जरूर लेके जाएं। अब बात करते हैं दर्शन टाइमिंग के बारे में। जिन लोगों के पास 300 और 500 रुपीज के दर्शन टिकट है उन्हें 1 से 2 घंटे में दर्शन हो जा रहा है। जिनके पास SSD और दिव्य दर्शन टोकन्स हैं उन्हें 2 से लेके 5 घंटे तक दर्शन हो रहे हैं। जिनके पास senior citizen ticket, physically challenged, handicapped quota के जो टिकट्स हैं और साथ ही मेडिकल कंडीशन वाले भक्तों के लिए जो टिकट्स होते हैं उन टिकट्स के द्वारा जो दर्शन कर रहे हैं उन्हें लगभग 1 घंटे में दर्शन प्राप्त हो जा रहे हैं। और जो लोग धर्म दर्शन यानी बिना किसी टिकट के दर्शन कर रहे हैं उन्हें 10 से 12 घंटे लग रहे हैं दर्शन के लिए। ये दर्शन टाइम डिपेंड करता है रश पर, हर दिन रश डिफरेंट होता है, इसीलिए ये जो समय था वो कल के दर्शन टाइम के हिसाब से ऑफिशियल वेबसाइट में दिए गए आंकड़ों के हिसाब से बताया गया है। यहीं पर मैं एक ट्रिक जरूर बताना चाहती हूँ जो बहुत लोगों को नहीं पता। अगर आपको किसी कारणवश कोई भी ऑफलाइन टिकट नहीं मिल रहा है, ना ही ऑनलाइन टिकट है आपके पास, तो अगर आपको धर्म दर्शन यानी बिना टिकट के लाइन में लगना पड़ रहा है तो याद रहे आपको एक एक करके बहुत सारे कंपार्टमेंट्स में ले जाया जाता है। एक कंपार्टमेंट खाली होते ही आपको दूसरे कंपार्टमेंट में ले जाया जाता है। ऐसे बहुत सारे कंपार्टमेंट्स होते हैं। यहाँ पर लाइन में ही आप टोकन ले सकते हैं और इस टोकन का यूज बहुत ही अच्छा है। अगर आप 11th compartment तक जाते हैं तो 11th compartment में इसी टोकन को आप स्कैन कराएं और बाहर निकल जाएं। अगर बहुत ज्यादा भीड़ है तो आप बाहर निकल जाए स्कैनिंग करा के। जैसे ही आप स्कैन कराते हैं आपको एक टाइम दिया जाता है, आप उस टाइम तक उसके आधे घंटे पहले तिरुमला में म्यूजियम है, उस म्यूजियम के द्वारा री एंटर हो सकते हैं लाइन में और उसी लाइन के थ्रू 2 टू 3 आवर्स में आप दर्शन भी प्राप्त कर सकते हैं। यानी आप रश को देखें, और इलेवेंथ कंपार्टमेंट में आप बाहर निकल जाएं। याद रखें टिकट को स्कैन करा के ही बाहर निकले ताकि आपको एक टाइम मिले और उसी टाइम के हिसाब से एक आधे घंटे पहले आप म्यूजियम से फिर से री एंटर करके दो तीन घंटे में दर्शन प्राप्त कर सकते हैं। इस तरह से आप टाइम को घटा सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप दस घंटे से ज़्यादा अगर लाइन में लग रहे हैं तो बहुत ज़्यादा तकलीफ हो जाती है, इसीलिए रश को देखें और उसी हिसाब से एक्ट करें। आपको मिनिमम पाँच घंटे के अंदर अंदर ही दर्शन हो जाएंगे। तो ये था एक छोटा सा ट्रिक। अगर आप धर्म दर्शन के लाइन में लगे हुए हैं और बहुत तकलीफ हो रही है, बहुत ज़्यादा रश है और आप नहीं लग पा रहे हैं रश पर, तो इस तरह से आप बाहर निकल के फिर री एंटर कर सकते हैं। इसी पॉइंट में एक इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं देना चाहती हूँ अपने रेगुलर व्यूअर्स और जो व्यूअर्स नए जुड़े हैं हमारे चैनल में कि आने वाले वीडियो में आपको तिरुमला और तिरुपति से रिलेटेड ए टू जेड जानकारी, पूरी प्लानिंग की, छोटे छोटे डिटेलिंग और कौन कौन से प्लेसेस है तिरुमला और तिरुपति में जो आप विजिट कर सकते हैं, उसकी पूरी जानकारी एक वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। तो जो लोग तिरुमला में पहली बार जा रहे हैं या प्लान कर रहे हैं उनके लिए ये वीडियो आने वाले वीडियो में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन होगी। तो इसी तरह हमें सपोर्ट करते रहें और हमारे चैनल में बने रहें ताकि हमारी हिम्मत बढ़े और अच्छे अच्छे कंटेंट से जो तिरुमला यात्री हैं उनके लिए फायदेमंद वीडियोस हम बनाते रहें। अब जान लेते हैं कौन से दर्शन टिकट्स बाकी हैं रिलीज होने के लिए ऑफिशियल वेबसाइट में। जून महीने के सीनियर सिटीजन, फिजिकली चैलेंज्ड और मेडिकल कंडीशन वाले भक्तों के लिए टिकट्स को अभी रिलीज करना बाकी है। साथ ही जुलाई महीने के 300, 500 सीनियर सिटीजन, मेडिकली कंडीशन वाले भक्तों के लिए और फिजिकली चैलेंज्ड भक्तों के लिए टिकट्स को रिलीज करना बाकी है। तो इन सारे टिकट्स को मई 20 तारीख के बाद रिलीज करने की योजना बनाई जा रही है। तो जैसे ही ये रिलीज होते हैं इनके सारे अपडेट्स टाइमली इस चैनल में पोस्ट कर दिए जाएंगे। आशा करती हूँ ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें और हमारे चैनल में बने रहें ताकि आप तिरुमला रिलेटेड हर न्यूज़ और अपडेट्स मिलते रहें। ओम श्री वेंकटेश्वराय नमः।